Next and last chapter of the basic physics. इस अध्याय से आप सब लोग मेरे ख्याल से भली भांति वाकिफ होंगे। Because of these devices जो आप मेरे इस PVLog को देख रहे हैं, like mobile phone, tablet, desktop, laptop and smart TV, उस ब्रांच से जो निर्मित डिवाइसेस है आप उससे मेरे इस PVLog को देख रहे हैं, electronics. इस electronics की सही परिभाषा की बात करूँ तो ये electrons एक जगह से दूसरे जगह तक टकराने से या फिर इलेक्ट्रॉन खुद उत्सर्जित होने से या तो आपको बिट्स एंड बाइट्स में मीडिया के तौर पर इंफॉर्मेशन या तो बहुत सारे कमांड्स आपको डेटा के तौर पर मिलता है, और उस कमांड रूपी इंफॉर्मेशन के कारण आपको मैकेनिकल आउटपुट कभी-कभी मिलता है, like controlling the any type of speed या फिर ऑन एंड ऑफ एग्जीक्यूशन। कई सारा ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा आपको मिलता है in the form of binary bits, ones and zeros. ये सब इसलिए हो रहे हैं क्योंकि electrons का सही टाइम पर एग्जीक्यूशन होता है। ये सब electronics की ब्रांच से ही संभव है। ये जो चीज़ मैंने आपके सामने बयां किया, इसे आप हर दिन खेती किसानी के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, देश की सुरक्षा के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, अंतरिक्ष में खोज और अनुसंधान के लिए, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, education के फील्ड में और कई सारे क्षेत्रों में इस electronics की बहुत बड़ी भूमिका रही है। इस electronics की शुरुआत सबसे पहले वैक्यूम ट्यूब डायोड से होती है, फिर उसके बाद ट्रायोड दुनिया के सामने आता है। ये डिवाइसेस बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे और बहुत ज़्यादा शोर मचाते हुए आए थे। समय बीतने के साथ-साथ और इंसान का दिमाग विकसित होने के साथ-साथ कई सारी इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट हुई, कई सारे एवोल्यूशन सामने आए। फर्दर इसमें कई सारे शोध और अनुसंधान होने के बाद जो electronics की चीज़ रूम जितना बड़ा होता था, धीरे-धीरे खोज करते करते उसको और छोटा करता गया, एक बक्से जितना छोटा करते गए, और फिर आज के डेट में आप देखते हैं कि वो माचिस के डिब्बे जितना छोटा हो गया है वो electronics का डिवाइस। और इतने से डेटा में कई सारे डिजिटल एग्जीक्यूशन होते हैं और तुरंत आपको आउटपुट देता है। और कई सारी यादों को आप डिजिटल मीडिया में स्टोर करके आप उन यादों को संजो के रखते हैं। That is called the solid state devices, जो आज के डेट में सबसे ज़्यादा प्रचलित है। ये डिवाइसेस बहुत कॉम्पैक्ट होते हैं, सस्ते होते हैं और इनकी एफिशिएंसी भी बहुत ज़्यादा होती है। इसी के कारण आप integrated circuit that is ICs आप देखते हैं और कई सारे आईसीज और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को अटैच करके लाइक इंडक्टर, कैपेसिटर और मॉस कैपेसिटेंस डिवाइसेस, इन सभी चीज़ों को कंबाइन कर दिया जाता है एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में, पीसीबी में। इस पीसीबी को हर एक Electronic Devices में आप डिफरेंट डिफरेंट नाम से जानते हैं। लाइक पर्सनल कंप्यूटर के लिए वो पीसीबी एक मदरबोर्ड कहलाता है। माइक्रो प्रोसेसर के अंदर माइक्रोचिप्स और मॉसफेट को संयोजित करना, ये सारी चीज़ electronics ब्रांच की देन है। एंड ऑफ कोर्स ये मेरा एकेडमिक सब्जेक्ट ही है, मेरा कोर सब्जेक्ट है, because I belongs to electronics and communication engineering and almost 9 years I had prepared for the UPSC engineering services. उसके अंदर electronics एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग एक ब्रांच होती है।
इस subject के अंदर मेरी बहुत गहरी दिलचस्पी है, बट वो सारी इंजीनियरिंग वास्ट नॉलेज मैं इस जनरल नॉलेज के एक चैनल में नहीं बता सकता, बिकॉज अगर वो बताने बैठा तो कहानी बहुत बड़ी हो जाएगी। तो इस basic Physics के चैप्टर में मैं वही बातें बताऊंगा जो स्टैटिक जनरल नॉलेज सिलेबस के अंतर्गत है, जिसे आम आदमी को समझना ज़रूरी है, जिसे मैं आज इस PVLog पर आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। My name is Rahul Rangare और आप देख रहे हैं प्रेजेंटेशन वीडियो लॉग, जिसमें आज इस basic Physics Series का आखिरी चैप्टर, चैप्टर नंबर 13, electronics का पहला हिस्सा आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। मैंने इससे पहले के PVLog atomic and nuclear physics में न्यूक्लियर फ्यूजन के अंदर प्लाज्मा की चीज़ मैंने बताई थी। वो प्लाज्मा कैसे अचीव हुआ था? गैस स्टेट का कोई मटेरियल था, हमने उसको क्लोज चेंबर में हीट किया और वो प्लाज्मा बन गया था। मगर electronics में सारा खेल एक मटेरियल का होता है, मेटल का होता है। तो जाहिर सी बात है कि इस PVLog में मेटल की ही बात करूंगा। तो एक मेटेलिक स्पेसिमेन को, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया बहुत कम है या उसे मेटेलिक फिलामेंट भी कह सकते हैं, अगर हम इस चीज़ को बिना एयर के प्रेजेंस में बहुत ज़्यादा हीट करते हैं, प्रोवाइडेड इतना भी ज़्यादा हम हीट ना दें जिसके कारण वो मेटेलिक फिलामेंट मेल्ट हो जाए, तो बाहर से वो बेशक ग्लोइंग येलो या फिर हॉट रॉड लाल कलर जैसा दिखाई देता है, एज अ आम आदमी के दृष्टिकोण से देखा जाए। पर Physics की नज़र से शब्दों पर बयान करूँ तो 1883 में ये चीज़ पाई गई थी कि मेटल सरफेस पर इलेक्ट्रॉन वाइब्रेट होकर रेडिएशन एमिट कर रहे थे in the form of light. इस चीज़ को थॉमस अल्वा एडिसन ने सबसे पहले निजात किया था और इस एमिट हुए electrons को थर्मियॉन्स नाम दिया गया था। जैसा कि आप इस समय इस फिगर में देख सकते हैं कि मैंने इलेक्ट्रोड कनेक्ट किए हैं, ये जो है वो फिलामेंट गर्म हो रहा है एंड इसमें से देख रहे हैं कि लाल कलर के electrons एमिट हो रहे हैं। Electrons का कोई कलर नहीं होता है, जस्ट आपको समझाने के लिए यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। इस फिनोमिना को थर्मोआयनिक एमिशन कहा जाता है, ऑल्सो इसे एडिसन इफेक्ट भी कहा जाता है। ये तो आर्टिफिशियली हीट देने की बात हुई, बोले तो अपनी तरफ से हीट देने की बात हुई। लिटरली अगर कहा जाए तो हीट का संबंध हैवी टेम्परेचर देने से नहीं होता, बल्कि कोल्ड टेम्परेचर भी देने से होता है या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड देने से भी होता है। तो उसी मेटल के सरफेस पर अगर एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड का वोर्टेक्स इंट्रोड्यूस करें, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड पास कर रहा हूँ जिसे मैं लाइट येलो कलर से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो अपर वाले हिस्से से देखिए तो कैसे electrons वहाँ से एमिट हो रहे हैं। इस तरह के इलेक्ट्रॉन के एमिशन को फील्ड एमिशन या फिर इसे coldemission भी कहा जाता है। तीसरा तरीका है electrons को एमिट करवाने का कि उस मेटल बॉडी पर अगर हम हाईली एनर्जेटिक electrons को फोर्सफुली बम्बार्ड करवाएं, जैसा कि इस समय आप ये लाइट येलो कलर का electrons आप देख रहे हैं जो एक साथ उस मेटल बॉडी पर बम्बार्ड हो रहे हैं, तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि उसमें से electrons जो है वो एमिट हो रहे हैं दूसरी तरफ से। तो इस तरह से electrons की निकलने की फिनोमिना को सेकेंडरी एमिशन कहा जाता है।
और चौथा तरीका है मेटल से इलेक्ट्रॉन को एमिट करवाने का कि उस पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पास करवाए, दैट इज़ लाइट या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो उसके कारण मेटल से अगर इलेक्ट्रॉन निकलते हैं तो those electrons were called the photo electrons. जैसा कि इस समय आप देख सकते हैं कि लाइट येलो कलर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या फिर लाइट एनर्जी या फिर सूरज की किरण यहाँ पर इस मेटल पर पड़ रही है, तो कैसे उसमें से ये लाल कलर के electrons जो मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ किस तरह से वो निकलते जा रहे हैं। इस फिनोमिना को फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन या फिर photoelectriceffect कहा जाता है। इस फिनोमिना को मैंने लाइट चैप्टर में या फिर कहीं ना कहीं मैंने एटॉमिक एंड न्यूक्लियर Physics में मैंने आपको बताया था। वही चीज़ आप इस समय इस वेबसाइट मीडिया के स्क्रीन में देख रहे हैं, photoelectriceffect. ये जो चार चीज़ जो मैंने बताई, इस चीज़ को Electronics subject के अंदर, Electronic Devices and Circuits के अंदर पढ़ा जाता है, यानी कि हमारे इंजीनियरिंग में उसमें इस चीज़ को बहुत ज़्यादा डेप्थ में पढ़ा जाता है, like quantum tunnelling effect, impact ionization, Hall effect, channel length modulation, cut in voltage, diffusion and drifting of electrons, punch through effect. वो जो इलेक्ट्रॉन वहाँ पर जमा हो जाते थे उसके कारण डिप्लीशन रीजन बनता था, उसके कारण कैपेसिटेंस जनरेट होना, electrons के पास होने के कारण कंडक्टिविटी मिलना, इन चीज़ों को कई तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स और energy band diagram के जरिए पढ़ा जाता है। जैसा कि इस समय ये मेरे Electronic Devices के इंजीनियरिंग के हैंड रिटन नोट्स इस वेबसाइट मीडिया के स्क्रीन में देख रहे हैं। अगर आप मुझे जितने भी Electronics एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के पास आउट्स देख रहे हैं, जितने भी स्टडिंग एस्पिरेंट्स एंड प्रोफेसर्स मेरे इस PVLog को देख रहे हैं, तो उन्हें ये सारी चीज़ें अंडरस्टूड होगी जो भी मैं बता रहा हूँ। मगर मेरा मकसद इस समय इस टॉपिक को जनरल नॉलेज के एस्पेक्ट में समझाने का है, जो आम नागरिक को समझ में आती है। तो जो भी Electronics एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के एस्पिरेंट्स मेरी इस PVLog को देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि Electronics के बेसिक एस्पेक्ट के तौर पर इस वीडियो को गौर से देखें। इस Electronics के क्षेत्र में जैसे जैसे साल गुजरते गए, 1900 का साल चालू होता है एंड इंसान और वैज्ञानिकों का दिमाग इवॉल्व होने लगता है। तो 1904 में एक English electrical engineer and physicist John Ambrose Fleming ने diodevalve की रचना की थी। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था। एक खाली ग्लास ट्यूब के अंदर में हाई पावर सप्लाई से कनेक्टेड एनोड एंड कैथोड को रखा था एंड कैथोड प्लेट के नीचे हीटिंग फिलामेंट को रखा गया था, जिसकी अपनी ही एक सप्लाई थी जो लो पावर सप्लाई से कनेक्टेड था। जैसा कि इस समय इस सर्किट डायग्राम के स्क्रीन में diodevalve का सर्किट डायग्राम आप देख रहे हैं। ब्लैक कलर का ये जो है वो हाई पावर सप्लाई है और ये जो रेड कलर का जो आप देख रहे हैं, जो ये रेड फिलामेंट से कनेक्टेड है, ये लो पावर सप्लाई है। पे अटेंशन, यहाँ पर मैं PN junction diode and other diode devices की बात नहीं कर रहा हूँ। ये डिवाइसेस तब आए थे जब semiconductor दुनिया के सामने आया था। मैं यहाँ पर diodevalve की बात कर रहा हूँ, जो पीएन जंक्शन डायोड की वर्किंग से अलग है।
इस डायग्राम को अगर आप गौर से देखें तो एनोड प्लेट इस एक्सपेरिमेंट पर जस्ट एक प्लेट की तरह एक्ट कर रहा है, जो इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करेगा एंड कैथोड प्लेट को फिलामेंट असेंबली से हीटअप करेंगे तो उसमें से electrons निकलेंगे। बिकॉज यहाँ पर एनोड प्लेट में हाई टेंशन सप्लाई कनेक्टेड है तो उसमें पॉजिटिव पोटेंशियल है। एंड इस इलेक्ट्रॉन के एमिशन के कारण कितना वोल्टेज एंड करंट फर्दर मिला, प्लेट वोल्टेज को देखने के लिए वोल्ट मीटर यहाँ पर लगाया गया है एंड उस diodevalve से कितना करंट मिला, इस चीज़ को देखने के लिए एम मीटर यहाँ पर लगाया गया है। तो जैसे ही इस सर्किट को ऑन करेंगे, सबसे पहले तो हमें फिलामेंट सर्किट को ऑन करना पड़ेगा। तो फिलामेंट हीटअप होगा तो कैथोड प्लेट भी करस्पॉन्डिंगली उसके साथ हीटअप होगा। तो कुछ electrons को एनोड प्लेट कलेक्ट कर लेगा and rest of the electron जो कैथोड प्लेट से एमिट हुआ उसी कैथोड प्लेट में घेरा बनाकर एकजुट हो जाएंगे, बोले तो एक्यूमुलेट हो जाएंगे। जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हैं कि ये फिलामेंट जो है वो हीटअप हो रहा है एंड यहाँ पर electrons कैथोड प्लेट पर एक्यूमुलेट हो गए हैं, जिसे मैं इस शेप में रेड कलर के आउटलाइन से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। इस इलेक्ट्रॉन की गतिविधि के कारण भी थोड़ा बहुत एम मीटर पे करंट फ्लो डिटेक्ट करेगा। ये एक्टिविटी होने के बाद जब इस एनोड प्लेट पर पॉजिटिव पोटेंशियल दिया जाएगा तो कैथोड प्लेट और एनोड प्लेट के बीच जो गैप था वो गैप इलेक्ट्रॉन से फिलअप हो जाएगा एंड पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। मतलब ये है कि electrons जो कैथोड प्लेट पर एक्यूमुलेट हुए थे वो अब फ्लो होने लगेंगे और एनोड प्लेट पर जाते रहेंगे। तो वो जो एनोड प्लेट से फ्लो होता हुआ करंट जो एम मीटर ने डिटेक्ट किया, इस चीज़ को प्लेट करंट कहा जाएगा। एंड जैसे जैसे एनोड वोल्टेज बढ़ता जाएगा वैसे वैसे वो पीक तक पहुंच जाएगा। दैट मीन्स सारे इलेक्ट्रॉन एनोड प्लेट में घुसते रहेंगे, बोले तो electrons बार बार उस एनोड प्लेट पर सैचुरेट होते जाएंगे एंड सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही ये एक्टिविटी होती जा रही है कोई भी फर्दर प्लेट करंट का एम्पलीट्यूड नहीं बढ़ेगा। As you can clearly see the plot that I am showing in this presentation slide. And इस तरह की diodevalve की वर्किंग इस एक्सपेरिमेंट पे पाया गया था, जिसे शायद आज भी अल्टरनेटिंग करंट से डायरेक्ट करंट पर बदलने के लिए रेक्टिफायर्स पर इस्तेमाल किया जाता होगा। एंड रेक्टिफायर्स इस diodevalve का एक एप्लीकेशन कहलाता है। ये तो सर्किट डायग्राम हुआ। अगर इस diodevalve का एक्चुअल रफ पिक्चर बताऊं तो कुछ इस तरह से दिखाई देता है, जिसके लेबल्स आप इस वेबसाइट मीडिया के स्क्रीन में आप देख रहे हैं। जैसे जैसे साल गुजरते गए इस चीज़ पर कुछ और बदलाव किए गए थे, क्योंकि diodevalve से बहुत ज़्यादा तादाद में थर्मो आयन्स एमिशन हो रहे थे, जिसके कारण बाहरी ग्लास ट्यूब को नुकसान हो रहा था। तो इस थर्मल इलेक्ट्रॉन को काबू करने के लिए, बोले तो कंट्रोल करने के लिए, एक और इलेक्ट्रोड लगाया गया था कैथोड प्लेट और एनोड प्लेट के बीच में, जिसे कंट्रोल ग्रिड कहा गया। And because of three elements, plate, filament and grid, ये डिवाइस को triode valve कहा गया, जिसे 1907 में एक American inventor and radio pioneer Lee de Forest ने बनाया था।
नाउ इसके कारण बढ़ते हुए वोल्टेज से प्लेट करंट का पीक बढ़ता गया, क्योंकि यहाँ पर हमने कंट्रोल ग्रिड लगाया तो उसकी वजह से डिफरेंट एम्पलीट्यूड्स हमें मिल रहे थे। जैसा आप इस फिगर में देख रहे हैं कि बढ़ते हुए एम्पलीट्यूड को मैंने ऑरेंज कलर से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। एंड इस इन्वेंशन से amplifiers, oscillators, modulators, transmitters and detectors बनाए गए थे। और मनुष्य का दिमाग जैसे जैसे विकसित होता गया, अच्छी अच्छी चीज़ें जैसे जैसे निजात की गई, वैसे वैसे लोगों की मांगें बढ़ती चली गई। ये तो वैक्यूम ट्यूब से ये सारी चीज़ें डिज़ाइन की गई थी, तो इसके कारण क्या हो रहा था कि वो जगह बहुत ज़्यादा घेर रहा था। जैसे जैसे थर्मोआयनिक एमिशंस, ELECTRON EMISSIONS हो रहे थे, वैसे वैसे उसके कारण जो है वो टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा था। तो वैज्ञानिकों ने तीन तरह के टेम्परेचर्स जो है वो दुनिया के सामने रखे थे, जिस जिसे मैंने हीट चैप्टर में मैंने आपको बताया था। पहला तो होता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर, यानी कि ज़ीरो केल्विन, यहाँ पर तो कोई Electronic Devices तो काम नहीं कर सकते थे। फिर होता है रूम टेम्परेचर, यानी कि 300 केल्विन, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सारे के सारे Electronic Devices यहाँ फेथफुली काम कर सकते हैं, अच्छे से काम करेंगे। फिर आता है एम्बिएंट टेम्परेचर, जो कि 290 केल्विन होता है। यहाँ पर तो Electronics Devices सारे के सारे आते ही आते हैं, साथ ही साथ electronics पर अगर मान लो कम्युनिकेशन चैनल और उसको रिलेटेड अगर सिग्नल जनरेट करना है तो वो सारे के सारे कम्युनिकेशन डिवाइसेस इस टेम्परेचर के अंदर सारे के सारे आते हैं। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि 300 केल्विन के अंदर जो है वो नहीं होता है, कुछ कुछ आते हैं जो ह्यूमन रिलेटेड डिवाइसेस रहते हैं वो सारे के सारे इस रूम टेम्परेचर के अंदर भी आते हैं। इस ELECTRON EMISSION से बढ़ते हुए टेम्परेचर के कारण इसका thermal voltage निजात किया गया था, V T is equal to K T by Q. इस इक्वेशन पर अगर मान लीजिए सभी के सभी डिफ़ॉल्ट वैल्यू को रखें, यानी कि रूम टेम्परेचर को हमने रखा, बोल्ट्जमान कांस्टेंट को हमने रखा एंड चार्ज की वैल्यू रखते हैं, तो करीब करीब यहाँ पर 26 मिली वोल्ट आता है। एंड इसी टेम्परेचर एंड वोल्टेज वेरिएशन के कारण एनर्जी बैंड्स के हर एस्पेक्ट में थ्योरी निकलकर सामने आई, जिससे कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स की असली परिभाषा निकली, क्योंकि energybandgap टेम्परेचर के वेरिएशन से उलट हो रहा था। अगर ये एनर्जी गैप 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या उससे ज़्यादा है, जैसा कि आप इस समय इस फिगर पे देख रहे हैं, यहाँ पर ये फॉरबिडन एनर्जी गैप यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ वाइट कलर से। फॉरबिडन एनर्जी गैप का मतलब ये है कि दोनों एनर्जी लेवल के बीच एक डिस्टेंस, एक गैप है जहाँ पर कोई electrons मौजूद नहीं रहते। या फिर ये समझ लीजिए कि ये electrons का एक चैनल कहलाता है जो लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल कहलाता है। यहाँ पर electrons कभी ठहरते नहीं हैं। तो क्या कहा मैंने, अगर ये एनर्जी गैप 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर उससे ज़्यादा है तो वैलेंस बैंड रूपी लोअर एनर्जी लेवल से एनर्जाइज्ड या फिर excited electrons higher energy level पर नहीं जा पाएँगे। अगर वो क-, electrons कंडक्शन बैंड पर नहीं जा रहे तो इसका मतलब कोई चीज़ कंडक्ट नहीं होगी, कितना भी कोशिश करें। जैसा आप इस फिगर में देख रहे हैं कि लाल कलर के जो इलेक्ट्रॉन जो मैं रिप्रेजेंट करता आया हूँ अब तक, तो वो जो है वो ऊपर तक नहीं जा पा रहे हैं, वापस अपने डायरेक्शन पर आ रहे हैं। तो ये electrons कितना भी एनर्जाइज करने के बावजूद वो लोअर एनर्जी लेवल से हायर पर नहीं जा पा रहे हैं। ये एक्टिविटी अगर होती है तो ऐसे मटेरियल को इंसुलेटर्स कहा जाता है।
ऐसे मटेरियल्स की कंडक्टिविटी की अगर बात करूँ तो इन जनरल ज़ीरो कंडक्टिविटी होती है। प्रैक्टिकल सेंस में अगर देखा जाए तो नेग्लिजिबल होती है कंडक्टिविटी। मतलब अगर कंडक्टिविटी थोड़ी भी और बहुत भी अगर दिखाई दे तो उसे अवॉइड कर किया जा सकता है। इस सिचुएशन को न्यूमेरिकल कैलकुलेशन वाले electronics के जो भी बंदे होंगे वो अच्छी तरह से समझ रहे होंगे जो मैं कह रहा हूँ। तो मैं इस PVLog में एज ए जनरल सेंस में बात कर रहा हूँ, तो I hope, uh, easy student can understand it. अगर इस इंसुलेटर्स के एग्जाम्पल की बात करूँ तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है, पेपर होता है, प्लास्टिक होता है, सिरेमिक होता है, बैकेलाइट होता है, लकड़ी होती है, डायमंड होता है। ये सारे इंसुलेटर्स के एग्जाम्पल्स हैं। कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जिसमें बैंड गैप होता ही नहीं है। यूँ कह सकता हूँ कि दोनों valence band and conduction band, बोले तो lower energy level and higher energy level, एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं या फिर एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं। ये जो आप तीसरा कलर देख रहे हैं वाइप होता हुआ, ये है actually valence band and conduction band का मैंने ये जो है वो ट्रांसपेरेंट कलर मैंने लिया है। तो ये दोनों एक दूसरे के कॉम्बिनेशन से ओवरलैप हो रहे हैं, ऐसे मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। तो ये वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड एक दूसरे के ओवरलैप हो जाते थे कुछ सिचुएशन में, तो इन दोनों के बीच कोई गैप नहीं है। तो इसका मतलब ये होगा कि electrons यहाँ पर भारी तादाद में मिलेंगे, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है इलेक्ट्रॉन को लोअर लेवल से हायर लेवल पर फ्लो करवाने के लिए। इस एक्टिविटी पर लागू होने वाले मटेरियल को conductor कहा जाएगा। तो कंडक्टर्स क्या होते हैं, इस चीज़ को मैंने इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अब मान लीजिए ये एनर्जी लेवल्स की डिस्टेंस यानी कि इस फॉरबिडन एनर्जी गैप को कम कर दें 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर उससे कम, और एक अच्छे से रूम टेम्परेचर में अगर किसी डिवाइसेस को रख देते हैं, सभी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को अगर मान लीजिए रूम में रख देते हैं या फिर किसी परछाई के नीचे आप रख दें या फिर उस मटेरियल के आगे एक प्रोटेक्टिव लेयर लगा दें जो बाहर से आने वाली रेडिएशन को इससे बचाए, तो भले ही थोड़े से electrons वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाएंगे या फिर ऊपर नीचे अगर जाएं लोअर लेवल से हायर एनर्जी के बीच, तो एक अच्छा सा कंट्रोल वोल्टेज हमें मिलेगा। उसका आउटपुट या तो इलेक्ट्रिकल फॉर्म पर मिल सकता है, या तो हीट के फॉर्म पर मिल सकता है, या तो लाइट के फॉर्म पर मिल सकता है। As you can see in this figure, यहाँ पर electrons ऊपर जाते जा रहे हैं लोअर लेवल से हायर एनर्जी के बीच, बिकॉज लोअर लेवल से हायर लेवल के बीच forbiddengap कम है। तो इस मटेरियल में ऐसी एक्टिविटी अगर दिखाई देती है जिसकी कंडक्टिविटी conductor और insulator के बीच हो, ऐसे मटेरियल को semiconductor कहा जाएगा। ये एक ऐसा सॉलिड स्टेट मटेरियल है आज की डेट में जिसकी रेजिस्टिविटी एक conductor से ज़्यादा है एंड insulator से कम है। हम जानते हैं कि रेजिस्टिविटी का उल्टा कंडक्टिविटी होता है, तो semiconductor की कंडक्टिविटी यानी electrons को फ्लो करवाने की क्षमता एक conductor से कम होती है मगर insulator से ज़्यादा होती है।
एंड यहाँ से इस चीज़ के इन्वेंशन के कारण कई सारे फिजिसिस्ट एंड इंजीनियर्स के महत्वपूर्ण योगदान के बाद ये electronics Physics का नया सब्जेक्ट बन गया और नई ब्रांच के रूप में सामने आई, जो आज की तारीख में लगातार ये electronics ग्रोथ industry का बहुत बड़ा आयाम है और ये हमारा बेहतर भविष्य है। अब इस semiconductor के अंदर और भी ऐसी चीज़ें हैं जिसे आम आदमी को समझाना ज़रूरी है, जिसे मैं electronics के अगले हिस्से पे आपके सामने पेश करूँगा। फिलहाल के लिए मेरी तरफ से इतना ही। ये था basic Physics का चैप्टर नंबर 13, electronics का पहला हिस्सा। अगले हिस्से में मैं इस चैप्टर की आगे की कहानी लेकर आपके सामने फिर हाजिर होऊंगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये PVLog पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़रूरतमंदों को जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और आपको इस तरह के जनरल नॉलेज के कंटेंट अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स आपके लिए है, जिम्मेदारी से इसका इस्तेमाल कीजिए, खुशियाँ फैलाइए, अफवाह नहीं। This was Rahul Rangare. Thank you very much for watching this PVLog. Have a nice day.